बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to the new video and welcome back to the channel literaturecoverage, aoliteratureparhein। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग williamshakespeare का एक बहुत ही मशहूर play पढ़ने जा रहे हैं जिसका नेम है Romeo and Juliet. Williamshakespeare के हैमलेट play की तरह romeoandjulietplay भी बहुत ज़्यादा परफॉर्म किया जाने वाला play है। williamshakespeare के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, ये एक english play राइट, पोइट और एक्टर था। williamshakespeare को इंग्लैंड का नेशनल पोइट भी कहा जाता है। williamshakespeare 26 अप्रैल 1564 में इंग्लैंड में पैदा हुआ था और 23 अप्रैल 1616 में इंग्लैंड में williamshakespeare की डेथ हो गई थी। जब williamshakespeare ज़िंदा था तब english रेनेसेंस मूवमेंट चल रही थी। williamshakespeare की बायोग्राफी पर मैंने एक वीडियो बनाई है, आप लोग वो वीडियो भी देख सकते हो। उस वीडियो का लिंक पहले कमेंट में आप लोगों को मिल जाएगा। अब चलते हैं play की तरफ। romeoandjulietplay 1594 से 1596 के दरमियान लिखा गया था और ये play 1597 में परफॉर्म किया गया था और 1597 में ही पब्लिश किया गया था। इस play के टोटल 5 एक्ट्स हैं। सेटिंग ऑफ प्लेस इस play की है इटली। इटली में दो शहर Verona और Mantua. Setting of time romeoandjulietplay की है फोर्टीन्थ या फिर फिफ्टींथ सेंचुरी और ओरिजिनल लैंग्वेज इस play की है english. इस play का जॉनरा है Shakespearean tragedy. romeoandjulietplay का मेजर थीम है लव। अब इस play में क्या होने वाला है ये तो इस play को समझ कर ही पता चलेगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब इस play की summary की तरफ। romeoandjulietplay में दो फैमिलीज़ हैं। एक फैमिली का नेम है Montague फैमिली और दूसरी फैमिली का नेम है Capulet फैमिली। Montague और Capulet फैमिली के लोग एक दूसरे के बहुत पुराने दुश्मन हैं और इन दोनों फैमिलीज़ का बहुत पुराना झगड़ा है, ये आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं। Romeo का तल्लुक Montague फैमिली से है और जूलियट का तल्लुक Capulet फैमिली से है। Montague फैमिली में Romeo का फादर है जिसका नेम है Montague और Romeo की मदर का नेम है लेडी Montague. दूसरी तरफ जूलियट के फादर का नेम है Capulet और जूलियट की मदर का नेम है lady Capulet. romeoandjulietplay जब शुरू होता है तो इस play के शुरू में ही लड़ाई हो रही होती है। Montague फैमिली के कुछ सर्वेंट्स और Capulet फैमिली के कुछ सर्वेंट्स आपस में लड़ रहे होते हैं और ये लोग इटली कंट्री के एक शहर Verona की गलियों में लड़ रहे हैं। Montague फैमिली और Capulet फैमिली ये दोनों फैमिलीज़ काफ़ी अमीर हैं, लेकिन आपस में इन दोनों फैमिलीज़ की दुश्मनी है। Montague फैमिली का एक मेंबर Benvolio लड़ाई छुड़वाने की कोशिश करता है। Benvolio Romeo का कज़न है, लेकिन दूसरी तरफ जब Capulet फैमिली का एक मेंबर जिसका नेम Tybalt होता है वो जब पहुंचता है तो Benvolio उसके साथ लड़ना शुरू कर देता है। पहले लड़ाई छुड़वा रहा था, Tybalt को देखकर अब वो भी लड़ना शुरू हो गया Benvolio. Tybalt Juliet का कज़न है। अब Verona सिटी के जो शहरी हैं वो इन दोनों ग्रुपों की लड़ाई की वजह से, इन दोनों फैमिलीज़ की लड़ाई की वजह से बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं। तो ये लोग Prince Escalus के पास जाते हैं, उससे शिकायत करते हैं। तो Prince Escalus ये आर्डर जारी कर देता है कि अगर Montague फैमिली और Capulet फैमिली इन दोनों फैमिलीज़ में किसी भी शख्स ने अगर लड़ाई करके शहर का माहौल और शहर का अमन ख़राब करने की कोशिश की तो उसको सज़ाए मौत दे दी जाएगी। अब Romeo दूर से दरख्तों में छुपकर इस लड़ाई को देख रहा होता है, लेकिन वो आकर लड़ाई नहीं करता, लड़ाई में शामिल नहीं होता। फिर Romeo अपने कज़न Benvolio से मिलता है और उसे बताता है कि उसे एक औरत से प्यार हो गया जिसका नाम है Rosaline. Romeo Rosaline के प्यार में पड़ गया है, लेकिन Rosaline Romeo के साथ प्यार नहीं करती। Romeo ये बात अपने कज़न Benvolio को बताता है तो Benvolio आगे से जवाब देता है Romeo को कि Romeo को चाहिए कि वो Rosaline को भूल जाए और दूसरी कोई खूबसूरत औरत अपने लिए तलाश कर ले। Rosaline बहुत खूबसूरत होती है, इस वजह से Romeo उसके प्यार में पड़ गया है और दुखी भी है और अपने कज़न Benvolio की बात भी नहीं मानता। अब Capulet फैमिली में क्या होता है, Prince Escalus का एक रिश्तेदार जिसका नेम Paris होता है, वो Juliet के फादर Capulet से Juliet का हाथ मांगता है, Juliet के साथ शादी करना चाहता है। Capulet जब ये बात सुनता है कि Paris उसकी बेटी Juliet के साथ शादी करना चाहता है तो Capulet भी बड़ा खुश होता है, कहता है कि अच्छी जोड़ी है ये तो। लेकिन Capulet Paris को दो साल वेट करने का कहता है क्योंकि अभी Juliet चौदह साल की भी नहीं हुई, अभी वो एज में छोटी है। अब Capulet क्या करता है, वो एक दावत का इंतज़ाम करता है और अपने एक सर्वेंट को कुछ लोगों की लिस्ट देकर भेजता है जिनको Capulet ने दावत पर बुलाया होता है। तो वो सर्वेंट जाता है फिर और जाकर उन लोगों को Capulet की दावत के लिए इनवाइट करता है। Capulet Paris को भी दावत में इनवाइट करता है ताकि Paris Juliet का दिल जीतने की कोशिश कर सके। Romeo और Benvolio Rosaline के बारे में बहस कर रहे होते हैं अभी तक कि उन लोगों को Capulet का सर्वेंट दिखाई देता है जिसके पास इनविटेशंस की एक लिस्ट होती है। Benvolio मशवरा देता है Romeo को कि ये दोनों भी इस दावत पर जाएंगे ताकि Romeo Verona सिटी की दूसरी खूबसूरत औरतों को देख सके और Rosaline को उन औरतों के साथ कंपेयर कर सके, ताकि Romeo को पता चले कि Verona सिटी में Rosaline के अलावा और भी खूबसूरत औरतें हैं। Romeo Benvolio के साथ Capulet की दावत पर जाने के लिए राज़ी हो जाता है, सिर्फ इस वजह से क्योंकि Romeo ने इनविटेशन लिस्ट में Rosaline का नाम भी देखा होता है। तो असल में Romeo Rosaline की वजह से जा रहा है Capulet की दावत पर। तो Romeo और Benvolio बिना बुलाए Capulet की दावत पर जा रहे हैं। हालांकि ये बात अच्छी तरह से जानते हैं ये लोग कि Montague फैमिली वाले लोग और Capulet फैमिली वाले लोग आपस में एक दूसरे के दुश्मन हैं। Capulet फैमिली में कम उम्र Juliet अपनी मदर लेडी Capulet और अपनी नर्स के साथ अपनी Paris के साथ शादी के मतलब बात कर रही होती है कि क्या ये शादी हो सकती है या नहीं हो सकती। Juliet ने अभी तक शादी करने के बारे में नहीं सोचा होता, लेकिन वो इस बात पर राज़ी हो जाती है कि वो Paris को दावत में देख लेगी। और Juliet सोचती है कि उसको इस बात का भी पता चल जाएगा कि Paris को देखने के बाद उसे Paris से प्यार होता है या नहीं होता। फिर दावत शुरू हो जाती है। Romeo अपने कज़न Benvolio के साथ और अपने एक दोस्त मेर्कुशियो के साथ दावत पर चले जाते हैं। मेर्कुशियो भी Prince Escalus का रिश्तेदार होता है और Romeo का बहुत करीबी दोस्त होता है।
अब Romeo, Benvolio और मर्क्यूशियो Capulet के घर पहुंच चुके हैं। अब Romeo को दूर से जूलियट दिखाई देती है। जैसे ही Romeo की जूलियट पर नज़र पड़ती है, Romeo को उसी वक्त जूलियट के साथ प्यार हो जाता है और वो Rosaline को मुकम्मल तौर पर भूल जाता है। Romeo जूलियट को देखकर बहुत खुश होता है, उसे जूलियट बहुत ज़्यादा पसंद आ जाती है। जब Romeo खुश हो रहा होता है तो Capulet फैमिली का एक मेंबर Tybalt, जो कि जूलियट का कज़न होता है, वो पहचान लेता है Romeo को और उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि Montague फैमिली का कोई शख्स उनकी दावत में चोरी छुपे कैसे आ गया और क्यों आ गया। Tybalt गुस्सा हो जाता है और Romeo पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन Capulet Tybalt को रोक देता है, पकड़ लेता है उसको। फिर Romeo को किसी तरह से जूलियट के साथ बात करने का मौका मिल जाता है। जब Romeo और जूलियट आपस में बात करते हैं तो उन दोनों को एक दूसरे की तरफ बहुत गहरी अट्रैक्शन फील होती है। तो जब इतनी अट्रैक्शन फील होती है Romeo और जूलियट को, तो फिर Romeo और जूलियट एक दूसरे को किस करते हैं। हालांकि अभी तक एक दूसरे का नाम भी नहीं पता, लेकिन फिर भी किस कर लेते हैं ये दोनों। फिर जूलियट की नर्स से Romeo को पता चलता है कि कि जूलियट Capulet की ही बेटी है, जो कि Montague फैमिली का यानी Romeo की फैमिली का बहुत बड़ा दुश्मन है। तो जब Romeo को ये बात पता चलती है कि जूलियट Capulet की बेटी है तो Romeo बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। और जब जूलियट को ये बात पता चलती है कि उसने अभी जिस लड़के को किस किया है वो Montague का बेटा है और Montague फैमिली के साथ Capulet फैमिली की दुश्मनी है, तो जूलियट भी फिर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। फिर मर्क्यूशियो और Benvolio जब Capulet के घर से चले जाते हैं तो Romeo क्या करता है, Capulet फैमिली के घर एक बाग होता है, उसकी दीवार पर चढ़ जाता है और अंदर छलांग लगा देता है दीवार से, क्योंकि वो जूलियट को पीछे छोड़कर नहीं जाना चाहता। अब बाग में जाकर Romeo छुप जाता है और जूलियट के कमरे की खिड़की इसी बाग की तरफ होती है। तो Romeo को बाग की तरफ मौजूद खिड़की में जूलियट दिखाई देती है, जो कि Romeo का नाम बोलती है और Romeo ये बात सुन लेता है। Romeo आवाज़ देता है जूलियट को और फिर ये दोनों अपने प्यार का इजहार करते हैं एक दूसरे के साथ। अब Romeo को पता है कि उसके घर वाले यानी Montague फैमिली वाले कभी भी Romeo की शादी Capulet फैमिली की लड़की के साथ नहीं करेंगे, क्योंकि इतनी पुरानी दुश्मनी है Montague फैमिली की और Capulet फैमिली की। तो Romeo अब और इंतज़ार नहीं कर सकता, वो जूलियट के साथ शादी करना चाहता है। Romeo फिर अपने एक दोस्त फ्रायर लॉरेंस से मिलता है और उसको सारी बात बताता है कि उसे जूलियट के साथ प्यार हो गया है। फ्रायर लॉरेंस ये बात सुनकर बड़ा हैरान होता है कि Romeo इतनी जल्दी कैसे बदल गया, अभी कुछ टाइम पहले तो इसको Rosaline के साथ प्यार था और अब इसको अचानक से जूलियट के साथ प्यार हो गया है, बड़ी जल्दी इसका दिल बदल गया है। Romeo कहता है फ्रायर लॉरेंस को कि वो जूलियट के साथ शादी करना चाहता है और फ्रायर लॉरेंस उन दोनों की हेल्प करे। फ्रायर लॉरेंस ये बात मान लेता है Romeo की कि वो Romeo और जूलियट की शादी करवा देगा आपस में, क्योंकि फ्रायर लॉरेंस को ये बात नज़र आती है कि अगर Romeo और जूलियट की शादी हो गई तो हो सकता है Montague फैमिली का और Capulet फैमिली का जो बहुत पुराना झगड़ा है, बहुत पुरानी दुश्मनी है, वो ख़त्म हो जाएगी। Romeo जूलियट को शादी के लिए मनाता है तो जूलियट भी मान जाती है। तो फिर अगले दिन Romeo और जूलियट फ्रायर लॉरेंस के पास जाते हैं, उससे मिलते हैं और दोनों आपस में शादी कर लेते हैं। जूलियट की नर्स, जिसको जूलियट की और Romeo की शादी के बारे में पता होता है, वो एक सीढ़ी का इंतज़ाम करती है ताकि Romeo इस सीढ़ी पर चढ़कर जूलियट के रूम की खिड़की से जूलियट के रूम में पहुंच सके और Romeo और जूलियट अपनी शादी की रात एक दूसरे के साथ गुजारें। अगले दिन Benvolio और मर्क्यूशियो, इन दोनों का जूलियट के कज़न Tybalt के साथ आमना सामना हो जाता है। Tybalt को अभी तक गुस्सा है कि Romeo, Benvolio और मर्क्यूशियो ये तीनों Capulet की दावत में आए थे। Tybalt Romeo को लड़ने का चैलेंज करता है तो Romeo आ जाता है। अब Romeo ने जूलियट के साथ शादी कर ली है तो Tybalt एक तरह से Romeo का रिश्तेदार है। अब तो Romeo Tybalt को कहता है कि लड़ाई छोड़ दो। तो इतने में मर्क्यूशियो उसको गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि वो Tybalt के साथ फाइट करेगा। अब मर्क्यूशियो और Tybalt एक दूसरे के साथ लड़ना शुरू कर देते हैं। Romeo Tybalt और मर्क्यूशियो दोनों को लड़ने से रोकता है, उन दोनों के बीच में आके खड़ा हो जाता है। Tybalt क्या करता है, Romeo के बाजू के नीचे से मर्क्यूशियो को तलवार के साथ ज़ख्मी कर देता है और मर्क्यूशियो मर जाता है। अब Romeo का दोस्त मर गया, Romeo को बहुत गुस्सा आता है और Romeo गुस्से में फिर Tybalt को मार देता है। Tybalt को मारने के बाद Romeo वहाँ से भाग जाता है। जब Prince Escalus को पता चलता है कि Romeo ने Tybalt को मारा तो Prince Escalus Romeo को सज़ा के तौर पर Verona सिटी से हमेशा के लिए बाहर निकाल देता है। फ्रायर लॉरेंस भी इस बात का इंतज़ाम करता है कि Romeo और जूलियट शादी की रात इकट्ठे रहें, क्योंकि अगली सुबह Romeo ने Verona सिटी को छोड़ देना होता है और मैंचुआ सिटी चले जाना होता है। कमरे में जूलियट अपने हस्बैंड Romeo का इंतज़ार कर रही होती है तो इतने में नर्स आ जाती है जूलियट की। थोड़ा हिचकिचाने के बाद नर्स बताती है जूलियट को कि Romeo ने Tybalt को मार दिया। अब एक झटका सा लगता है जूलियट को, क्योंकि उसके हस्बैंड ने उसके ही रिश्तेदार को मार दिया होता है, यानी Romeo ने Tybalt को मार दिया होता है। जूलियट काफ़ी परेशान होती है, लेकिन फिर ये बात सोचती है कि वो Romeo से प्यार करती है, Romeo अब उसका हस्बैंड है। फिर Romeo चोरी छुपे जूलियट के कमरे में आता है और फिर दोनों एक दूसरे के साथ प्यार करते हैं और अपने प्यार का इजहार करते हैं। अगली सुबह दोनों लवर्स Romeo और जूलियट एक दूसरे को अलविदा कहते हैं। अब इन दोनों को कोई पता नहीं है दोबारा कब मिलेंगे। अभी तक Romeo और जूलियट के घर वालों को नहीं पता कि Romeo और जूलियट ने एक दूसरे के साथ शादी कर ली है। जूलियट को पता चलता है कि उसका बाप Capulet Tybalt की मौत पर परेशान है और जूलियट को यह भी पता चलता है कि अब उसका बाप Capulet सिर्फ तीन दिनों में जूलियट की शादी पेरिस के साथ करवाने वाला है। अब जूलियट अपने पेरेंट्स को ये बता नहीं सकती कि उसने Romeo के साथ शादी कर ली है और पेरिस के साथ वो वैसे ही शादी नहीं करना चाहती क्योंकि वो Romeo से प्यार करती है और Romeo के साथ उसकी शादी भी हो चुकी है। अब जूलियट Romeo की बीवी है। जूलियट अपनी नर्स से मशवरा करती है तो नर्स उसे कहती है कि Romeo को भूल जाओ, Romeo मर गया होगा, और जूलियट को कहती है कि वो पेरिस के साथ शादी कर ले क्योंकि पेरिस Romeo से भी ज़्यादा अच्छा लड़का है। अब ये बात जब जूलियट सुनती है तो उसको बहुत गुस्सा आता है कि उसकी वफादार नर्स ऐसी बातें कर रही है उसके साथ। जूलियट अपनी नर्स की बात को ज़्यादा अहमियत नहीं देती, उसका मशवरा नहीं मानती।
और फ्रायर लॉरेंस के पास चली जाती है। फ्रायर लॉरेंस Romeo और जूलियट को एक साथ मिलाने का प्लान बनाता है। वो जूलियट को कहता है कि जूलियट और पेरिस की शादी से एक दिन पहले रात के टाइम पर जूलियट क्या करे, एक मेडिसिन खा ले जिसकी वजह से वो बेहोश हो जाएगी और देखने वाले को ऐसे लगेगा कि जैसे जूलियट मर गई है। और जब जूलियट को वो लोग दफना देंगे, जूलियट के घर वाले, Capulet फैमिली वाले, तो Romeo और फ्रायर जूलियट को निकाल लेंगे बाहर कब्र से और फिर जूलियट Romeo के साथ रह सकेगी। Romeo और जूलियट फिर अपने पेरेंट्स के झगड़ों से दूर हो जाएंगे। जूलियट अपने घर जाती है और उसे जाकर पता चलता है कि कल उसकी शादी है। रात टाइम जूलियट वो मेडिसिन पी लेती है जो कि फ्रायर लॉरेंस ने उसको दी होती है। अगली सुबह नर्स आकर देखती है कि जूलियट मर चुकी है, तो Capulet फैमिली वाले बहुत दुखी होते हैं और जूलियट को फिर दफना देते हैं। अब फ्रायर ने मैसेज भेजा होता है Romeo को मैंचुआ सिटी में कि फ्रायर और Romeo मिलकर जूलियट को उसकी कब्र से निकालेंगे, लेकिन ये मैसेज Romeo तक पहुंच ही नहीं पाता। एक शख्स फ्रायर जॉन फ्रायर लॉरेंस का ये मैसेज लेकर जाता है Romeo के पास, लेकिन फ्रायर जॉन वहाँ पर पहुँच ही नहीं पाता Romeo के पास और उसको कहीं पे कैद कर लिया जाता है। Romeo का एक सर्वेंट होता है बाल्थासर, वो Romeo को आकर इतना बताता है कि जूलियट की डेथ हो चुकी है। बाल्थासर को ये बात नहीं पता चलती कि जूलियट हकीकत में ज़िंदा है, जूलियट मरी नहीं बल्कि बेहोश है, क्योंकि ये जूलियट और फ्रायर लॉरेंस का प्लान था ताकि Romeo और जूलियट आपस में मिल सकें। अब जब Romeo को ये बात पता चलती है कि जूलियट की मौत हो चुकी है तो Romeo ये सोचता है कि वो भी खुद को मार देगा। Romeo एक दवाइयाँ बेचने वाले से जहर लेता है और मैंचुआ सिटी से वापस Verona सिटी चला जाता है। Romeo जूलियट की डेड बॉडी के पास जाकर सुसाइड करना चाहता है। तो जब Romeo Verona सिटी पहुंचता है और जूलियट की कब्र के पास जाता है, वहां पर उसको पेरिस दिखाई देता है जो कि जूलियट की कब्र पर फूल बिखेर रहा होता है। यहाँ पर Romeo और पेरिस की लड़ाई हो जाती है और Romeo पेरिस को मार देता है। Romeo जूलियट की डेड बॉडी को देखता है और फिर जहर पी लेता है और Romeo की भी डेथ हो जाती है, खुद को मार लेता है Romeo. इतनी देर में फ्रायर लॉरेंस आ जाता है। वो आकर देखता है कि Romeo और पेरिस दोनों मर चुके हैं। Romeo ने पेरिस को मारने के बाद खुद को भी मार लिया है। इतनी देर में जूलियट जो कि बेहोशी की हालत में पड़ी होती है वो उठ जाती है। बेहोशी वाली दवाई का असर ख़त्म हो जाता है तो इस वजह से जूलियट उठ जाती है। फ्रायर लॉरेंस को कुछ लोगों के कदमों की आवाज़ सुनाई देती है। वो जूलियट को अपने साथ चलने का कहता है, लेकिन जूलियट उसके साथ नहीं जाती, तो फ्रायर लॉरेंस अकेला ही भाग जाता है। जूलियट फिर क्या करती है, देखती है कि Romeo मर चुका है, Romeo ने खुद को मार लिया है जहर खाकर। Romeo के लिप्स पर जहर लगा आता है तो जूलियट Romeo के लिप्स पर किस करती है ताकि जूलियट की भी डेथ हो जाए। जूलियट भी खुद को मारना चाहती है, लेकिन इतने जहर से जो Romeo के लिप्स पर लगा होता है इससे जूलियट की डेथ नहीं होती। तो जूलियट क्या करती है, Romeo का चाकू लेकर अपने सीने में मार लेती है और Romeo की डेड बॉडी के ऊपर गिर जाती है। जूलियट भी मर जाती है। Romeo ने भी सुसाइड कर ली और जूलियट ने भी सुसाइड कर ली। इसके बाद Prince Escalus, Montague फैमिली वाले और Capulet फैमिली वाले लोग आ जाते हैं। वो देखते हैं कि Romeo और जूलियट दोनों मर चुके हैं। Romeo का फादर Montague बताता है कि Romeo को जब Prince Escalus ने Verona सिटी से बाहर निकाल दिया तो Romeo की मदर लेडी Montague इस बात पर इतना ज़्यादा दुखी हुई कि दुख की वजह से उसकी भी डेथ हो गई।
अब Romeo और Juliet की डेड बॉडी को देखकर Montague फैमिली वाले लोग और Capulet फैमिली वाले लोग अपनी पुरानी दुश्मनी, अपना पुराना झगड़ा ख़त्म कर देते हैं और आपस में सुलह कर लेते हैं। और इसके बाद Romeo और Juliet का सोने का स्टैचू तैयार करवाते हैं ये लोग, Montague फैमिली वाले और Capulet फैमिली वाले, और इन स्टैचूज़ को Verona सिटी में लगा देते हैं, क्योंकि अब Verona सिटी में दो अमीर फैमिलियों की लड़ाई ख़त्म हो चुकी है, तो अब Verona सिटी में भी सुकून है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये play समझ में आया होगा। आज की वीडियो यहीं पे एंड करते हैं।